गैस मैं स्टॉक एंड्रोइड का फैन हूँ एंड फ्लैश हॉलिक भी हूँ यानि कस्टम रॉम्स लाइक पिक्सल एक्स्पीजियन से लीने जो इस रीजरक्शन रिमिक्स इंस्टॉल करता रहता हूँ लेकिन अगर कोई मुझसे पूछे कि कस्टम एंड्रोइड स्किन में मुझे कौन सा ओएस पसंद है जैसे सामसंग एक्सपीजियन स कलर ओएस पंटच ओएस सामसंग वन यू आई तो मैं पिक करूँगा दो ओएस एक ऑक्सिजन ओएस क्यूंकि यह स्टॉक एंड्रोइड के बिल्कुल करीब है और दूसरा मी यू आई सामसंग का नया वन यू आई के बारे में मुझे कोई प्राक्टिकल नॉलेज नहीं है यानि अभी तक मैंने इसे ट्राइ नहीं किया बहुत जल्द ट्राइ करने वाला हूँ लेकिन आज मैं बात करने वाला हूँ मी यू आई के प्वेशिंग वा और इसके साथ ही हमें देखने को मिला MIUI तेम्स जो के बेज था Android जिंजरबरेड फिड मी यू आई 4 के साथ हमें कुछ नहे अप्स भी मी यू आई के देखने को मिला लाइक, मूजिक अप एप एड़ वीडियो आप, फिर MIUI 5, MIUI 6, MIUI 7 और MIUI 7 के साथ हम सेटिंग्स लॉक स्क्रीन हर एक पार्ट को आप कस्टमाइज कर सकते हैं मियूआई से बेटर थीम्स आपको किसी भी कस्टम एंड्रोइड स्किन में देखने को नहीं मिलेगा चाहे वह सैमसंग पार्ट करें तो मियूआई में बहुत सारे यूसफुल अपस आपको देखने को मिलेगा काल रिकौर्डिंग डॉल अपस्यूरियूट वगएर वगएरा वगएरा इस सबसे इंट्रेस्टिंग पार्ट जो है मियूआई का सॉफ्वेर डिवलेप्मेंट यानि हर अफ्टे ब पाद आपको stable release देखने को मिलता है and guys beta version की अगर बात करें तो beta ROM आपको weekly देखने को मिलेगा यानि आपके device में हर हफते एक नया update यह मेरा note 5 pro और MIUI 10 9.3.1 का update कुछ दिनों पहले ही मिला है guys आप भी अगर मेरी तरह stock android के fan हो तब भी आपको एक बार MIUI जरूर ट्राइ करना चाहिए एक different experience के लिए और अगर आप stock android के fan नहीं हो तब तब आपको जरूर ट्राइ करना चाहिए MIUI वीडियो के start में ही मैंने आपको बताया था मैं flash holic हूँ यारी ROMS install करते रहता हूँ तो एक और बात बता देता हूँ MIUI के phones के development बहुत ही solid है यानि बहुत सारे custom ROMS आपको देखने को मिल जाएगा MIUI phones के लिए bootloader आसानी से unlock कर सकते हो और आप try कर सकते हो बहुत सारे amazing custom ROMS example के लिए आप देख सकते हो Redmi Note 4, Note 5 Pro वगेरा अब गईज हम बात करेंगे MIUI 10 and MIUI 11 में आने वाले कुछ amazing features के बारे में इन में से कुछ features Chinese MIUI ROM में आपको already देखने को मिल जाएगा जो के future में global version में भी available हो जाएगा MIUI 11 में मिलेगा आपको system wide dark board, नया sound effects and music level के लिए advanced dolby effects face unlock and fingerprint scanner एक साथ काम करेगा यानि आपको मिलेगा पहले से better and fast service and guys battery saving features भी मिलेगा पहले से better optimized voice command से आप phone को unlock कर सकते हैं, active कर सकते हैं and future में आपको voice command से कुछ और controls भी देखने को मिल सकता है guys videos के लिए album, privacy feature भी आपको देखने को मिलेगा and कुछ और innovative useful features भी आप देख सकते हो जब भी हम कोई APK file install करते हैं अपने mobile में तो वो APK file हमारे folder में रह जाता है लेकिन MIUI के आने वाले feature में आप देख सकोगे कि वो APK installation के बाद खुद बखुद delete हो जाएगा and guys जब भी कोई photo आप delete करोगे तो वो recycle bin में चला जाएगा बाद में आप उसे recover कर सकोगे अगर आपने उसे गलती से delete कर दिया हो तो better voice activated shutter function, new charging animation lock screen पे emergency contacts number and और भी बहुत सारे cool नए features आपको देखने को मिलेगा लिस्ट यहाँ खतम नहीं होती कुछ और features भी बज गए है ghost touches के बारे में आपने सुना होगा false touches में हमें कमी देखने को मिलेगा and 18 by 9 ratio के साथ photo crop कर सकोगे और interface में नए colors भी आपको देखने को मिलेगा यह तो थे features अब हम बात करेंगे performance के बारे में MIUI 11 में performance में भी आपको improvement देखने को मिलेगा apps opening speed हो या एक apps से दूसरे app में जम करना हो यह पहले से quick होगा overall user interface पहले से ज़ादा smooth होगा notification panel भी पहले से जदा quick and smooth होगा better ram management आपको देखने को मिलेगा camera में improvement देखने को मिलेगा and battery management भी पहले से better होगा आप क्या MIUI के fan हो या आप MIUI के बारे में क्या सोचते हो MIUI के phones के बारे में क्या सोचते हो ज़रूर बदाना अगर आप पहली बार i4unbox पे विजिट कर रहे हो तो खाली हाथ मत जाना subscribe करके जाना और साथ में bell icon को प्रेस कर देना notification के लिए अगरे देखते रहे है i4unbox